Hello everyone, welcome to my channel Real Mom Youtuber. आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने बच्चों को रीडिंग करना सिखा सकते हैं। रीडिंग सिखाने से पहले क्या ऐसे बेसिक स्टेप होते हैं जो आपको फॉलो करना होता है। जब भी आप बच्चों को रीडिंग सिखाएंगे तो ऐसा नहीं है कि आप कोई सेंटेंस बच्चे को रीड करके बताएंगे then आप अपने बच्चे को बोलेंगे कि वो भी उसे रीड करे। वो उसके लिए बहुत मुश्किल होगा क्योंकि उसे कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आएगा कि हमें कोई वर्ड कैसे पढ़ना है, कोई Letter को कैसे प्रोनाउंस करना है। तो जब भी आप अपने बच्चे को रीडिंग करना सिखाएं तो आप बिल्कुल बेसिक स्टेप फॉलो करें। स्टार्टिंग से बिल्कुल ज़ीरो से स्टार्ट करें, उसके बाद आप धीरे धीरे करके लेवल बढ़ाएं और चीज़ें सिखाएं। तो सबसे पहला स्टेप है बच्चे को लेटर्स लिखना आना चाहिए। Capital letter, small letter, upper case and lower case दोनों ही ए टू जी तक बच्चे को आना चाहिए। जब आपके बच्चे को राइटिंग प्रैक्टिस हो जाए ए टू जी की, उसके बाद आपको बच्चे को ए टू जी तक सारे फोनिक साउंड सिखाने हैं। Like a says a, a, B says ब, ब, सी सेज ख, ख। इस तरीके से ए टू जी तक सारे साउंड्स होते हैं। हर एक Letter का अपना एक साउंड होता है। इस पर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। आपको ए टू जी तक सारे फोनिक साउंड सिखाना है। Then आपको अपने बच्चे को वॉवल एंड कंसोनेंट में डिफरेंस करना सिखाना है कि 26 Letter होते हैं, उसमें से 5 लेटर्स वॉवल्स होते हैं और बाकी जो लेटर्स होते हैं उन्हें हम कंसोनेंट कहते हैं। बच्चों को वॉवल एंड कंसोनेंट का कॉन्सेप्ट सिखाना बहुत ज़रूरी है। मैं वॉवल एंड कंसोनेंट पे भी एक वीडियो ऑलरेडी कर चुकी हूँ, आप चाहें तो वो भी देख सकते हैं, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे आप अपने बच्चे को वॉवल एंड कंसोनेंट का कॉन्सेप्ट सिखा सकते हैं। जब आपके बच्चे को वॉवल एंड कंसोनेंट का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए, then आप उसको धीरे धीरे करके रीडिंग सिखाएंगे। रीडिंग आप कैसे सिखाएंगे? टू Letter word से स्टार्ट करेंगे। आपको सबसे पहले स्टार्ट करना है vowel sounds. Like every vowel makes special sound. Short sound of vowel a says a, a. अब a साउंड के कौन कौन से वर्ड होते हैं ये आज हम पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम asoundwords। यहाँ सबसे पहले दे रखा है एल ए पी। हम इसको फोनेटिकली कैसे पढ़ेंगे? ल ऐप लैप, ठ ऐप टैप, ख ऐप कैप, न ऐप नैप, न app map. Next is L A D lead. ये सारे एड वाले सीरीज वाले वर्ड्स हैं, लाइक एड सैड, ब एड बैड, न एड मैड, फ एड pad. जब भी अपने बच्चे को 3 Letter words पढ़ना सिखाएंगे तो 3 Letter से पहले आपको उन्हें 2 Letter words की प्रैक्टिस करानी है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है ल ऐप, इसे हमें तीनों को पढ़ना पड़ रहा है, हर एक का साउंड। जैसे कि ये 3 Letter words है ल ऐप, तो इससे पहले अगर बच्चे को ऐप ये एक साथ पढ़ना आता है ऐप, तो बच्चा इसको कैसे पढ़ेगा? ल ऐप लैप, ठ ऐप टैप। उसको एक एक साउंड अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो आप 3 Letter word से पहले 2 Letter words पढ़ना सिखाइए, then 3 letter words like ल ऐप लैप, ठ ऐप टैप, ख ऐप कैप, न ऐप नैप, न ऐप मैप, ल एड लैड, स एड सैड, ब एड बैड, न एड मैड, प एड पैड, र एग रैग, ठ एग टैग, ब एग बैग, f an fan, व एन वैन, र एन रैन, ख एन कैन, फ एन पैन, म एन मैन, फ एट फैट, स एट सैट, र एट रैट, ख एट कैट, ब एट बैट, ह एट हैट, फ एट पैट, म एट मैट। यहाँ पे एक एक्स वर्ड भी दे रखा है, व एक्स वैक्स, ख ऐप कैप, झ एम जैम, ह एम हैम। ये सारे लेटर्स की आपको बच्चे को बार-बार रीडिंग करानी है। डेली आप उसको 10 से 15 मिनट प्रैक्टिस कराइए रीड करने की, तो बच्चों को बहुत आसानी से ये पढ़ना आ जाएगा। बहुत ज़रूरी है कि आप बच्चों को डेली रीडिंग की प्रैक्टिस कराएं, तभी बच्चे रीड करना सीख पाएंगे। ये सारे वर्ड्स पढ़ने के बाद आप बच्चों को एक्सरसाइज करा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बैग दे रखा है, अब आपको अपने बच्चे को बोलना है कि बैग यहाँ पे कहाँ है, ढूंढना है। तो सबसे पहले bag, bag starts with the letter ब, ब, ब एग। तो अगर बच्चे को फोनिक साउंड आता है तो बच्चा आसानी से यहाँ पे ढूंढ लेगा कि एग वर्ड्स यहाँ पे दे रखे हैं और ब एग, तो यहाँ से जाके इसको मैच कर देना है। नेक्स्ट यहाँ पे एक मैट है, तो हमें ढूंढना है mat. Mat starts with the letter म एट, म एट, वेयर इज मैट?
This is mat. This is hat. H a t, hat. Where is hat? At word is here. So this is hat. Phonic sound इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रीडिंग के लिए। नेक्स्ट इज रैट. र एट, र मतलब आर, एट, एट। तो यहाँ रैट कहाँ है? Rat. Next is pan. Where is pan? फ एन, फ a N, pan. Where is pan? Here is pan. This is man. Where is man? M N. Man की स्पेलिंग क्या होगी? N N. Where is man? Here is man. Next one is tag. यहाँ पे टैग दे रखा है तो हमें ढूंढना है टैग कहाँ है। Tag starts with the letter ठ ए ग। तो यहाँ बच्चे को ढूंढना है एंड देन इसको मैच करना है, टैग। तो इस तरीके से आप बच्चे को प्रैक्टिस करा सकते हैं। बच्चे जब ढूंढेंगे, थोड़ा सा सोचेंगे, जब बच्चे सोचते हैं ना तो और ज़्यादा उनका ब्रेन डेवलपमेंट होता है और सोचने से ही बच्चे जल्दी सीख पाते हैं। नेक्स्ट इज बैट, ब एट, तो यहाँ पे बैट कहाँ है? Bat. Next is cap, ख app, cap. Here is cat. This is cat, ख at, ख at, cat. Where is cat? Cat. This is van, v a n, van is here, van. तो इस तरीके से आप अपने बच्चों को फोनिक साउंड सिखा सकते हैं और धीरे धीरे करके 2 letter words, then 3 letter words, vowel and consonant में डिफरेंस करना सिखाना एंड देन उनको इस तरीके से आप रीडिंग करना सिखा सकते हैं। तो ये थी ए साउंड वर्ड की वर्कशीट। नेक्स्ट हम करेंगे ई साउंड की वर्कशीट। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साइड में जो बेल बटन दे रखा है उसे भी प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मेरे सारे वीडियो देख सकें। Thanks for watching, happy learning.